एकी बार बोले थे भाईया सबको तो बोले हाँ क्यों नहीं अराम से आ सकते रह सकते इधर गे हूँ अरे भाई साव यहां पे बीच में हेलीकॉप्टर उतरने वाला है हेलीकॉप्टर अरे भाई साव देखे भाईये में तर समूंदर ही समूंदर है और यहाँ पी付 लिखा हुआ है के कमरे में पुझी महात्मा गंदी यहां का लोकल जोए ट्री kalian हर हर बहादेव जैसे यह राम आप सभी को कैसे आप सब आसा कर दो ठीक होंगे स्वागत है आप सभी को सूरेज बीयल ब्लॉग्स चनल में भारत के शार्थाम यात्रा में नहीं नेजर गवर पे मेरे साथ तो आज है 26 फरवरी 32 और सुवक के भी शारे आठ हो रहा है पिछला ब्लॉग में देखे ओंगे और यहां पुर्वंदार मातर साथ किलोमेटर है और दौरकादीस एक सुसाथ किलोमेटर तो बहुत सब्सक्राइब मन दीर काफी और बहूत ही बढ़िया क्या बता है बहुत सुनदर है बहुत है यहां पर वॉश्नों बग्रा भी था तो यहां निकलने पहले यह लोक चारजर वह तक सारा कुछ वमिला बाज़ाता किया उज़क कर देता हूं कि इक़िश्ट मेनि रात में रातमें वह ले थैं पेंटिंग का काम करते थे तो उनी के साथ में रात में सोय हुए थे चलते हैं यहां से और दिखाते हैं कैसा भी हुए नहीं है ठीक है अभी यहां से निकल रहे हैं जूता पहने तो हुँ सही से जूता तो पहने भी नहीं किया सही से सिर्भात पहल गुषा दिये थे हैं सब्सक्राइब निकल गए हैं अभी और बंदर के लिए मजा आ रहा है यह लग रहा रहा है अभी सभी बहुत ही मस्त आने वाला है समुंदर के साइड से निकलेगा राष्ता है अभी अभी अधर गेहूं अधर बाइसाब यहां बेच में हेलीकप्र उतरने वाला है है हेलिकॉप्टर जैने की चोपर उतरने वाला बनाया हुआ है और साइड साइड में गेहूं भी बो दिया है भाई साहाब इधर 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 जोना है सामने में यहां इधर पूरा दिया है और बीच वीच में क्या है चोपर उतरने वाला है लिकप्र उतरने वाला बना दिया है वह है לगरे हैं इसकता है यहांप किन ब्लत उतर सकता है मैं में यहां यह म्यूंत लग आए ष्वयां इसलों सुबह क्या ही बताएं सब मेरे कोई काहिद देख रहा है इसा क्या कर रहा हूं जीरा से गुजर रहा हूं मूली घुमा घुमा के देख रहा है अरे भाई साहब तब दिख रहा है यहां से बीच ही बीच अरे बाई सहाब मैं उसका साइड से होते वे जा रहा हूँ अरे बाई सहाब देखे बाएं में तर समुन्दर ही समुन्दर है अरे बाई सहाब देख रहा है अरे बाई सहाब दिख रहा है अपर देखो समुंध रहे इसके साइट से में जा रहा हूँ अरे भाई साहाब इसीलिए हम रात में रूके यही दिखाने के लिए आप सभी को यह दिखाने के लिए हम रूक रहे थे आज रात को वह भाई साइट से रोड बंगल में समुंध रहे और यहां पर अपना सार्थी जला रहे हैं अरे भाई साहाब कितना मस्क लग रहा है तो गजब लग रहा है देखने में लोग र्यादे तो हमें जाना ही तो है यह दिखाने के लिए अगर हम रात में क्रॉस कर लेते यह आप सभी को नहीं दिखा पाते हैं इसलिए हम रुक है जो यह भीव आप सभी को दिखा पाऊं तो एक लाइक कर देए तो अब यह ग्यारा एक तरीस हो रहा है और रहना करस पी रहा हूं भी किया का लोकेशन बहुत ही मस्त है जो बात है ना मज़ा आ रहा है अडाम वराम से जा रहा हूं वह इसलिए क्योंकि हवा बहुत पेज़ है कोई बात ने नजारा का आनन उठाते हुए जा रहा हूं तो अभी एक संतावन हो रहा है यानि कि मैं पोड़बंदर पहुंच गय पुजी कस्तुर्बा गांधी पुस्ताकाला है देख रहा है अगारी साहाफ पैर में बहुत गरम लग रहा है यहां पर लिखा हुआ है पुजी मातमा गांधी जी का जन्मस्तान चलते हैं उधर भी चल कि देखते हैं अगरन ऊपरण बिखाते हैं पिज हुआ है यही आयन का जन्मस्तान है गहर शोंग भी यहां繁 certific काशा, जो इता है। नान एक भी मता जी और रगिता। रहूँ, रहाँ हो आखे कर दो चोटा चोटा घर एक दम बिल्कुल चोटा चोटा घर और यहाँ पर लिखा हुआ है यह कमरे में पुझी महात्मा गांधी जी का जन्म हुआ था यह कमरे में इसा लिखा हुआ यहाँ पर चरका चलते हैं गूम लिए अच्छा लागा गूम के तो अभी सामके तीन चोबालिस हो रहा है और मैं पूरबंदर सीटी से निकल गया हूँ बाहर भारत पेटूलियम का तो यहाँ पर भाहिया से परमिसन ले करके मैं फ्रेस वरेस हो गया नहाद हो करके तो इसके लिए दिल से दन्यवाद भया और अभी जश्ट चाय पिलाए हैं इसके लिए भी भंदेवाद अब को अभी निकलते हैं यहां से और एक ही बार मैं बताए तो बोले कोई बात नहीं अपना ही पर रुलबभ है आप से अपर इस पर रजाओ कोई लिकरते हैं अच्छा लगता है तो है जो आप सब देख रहे है नहीं पर यहाँ है यहाँ रहां यहां पर मंधीर है उन्हींने का यह Popular है वने मुख्य है प्डवेश दुआर रहे है तो भी चलते हैं वहां पर मंदीर तो देख रहे है शूरिप रजा रहे है चे अब हmotion कर रहा एं ठीक है और यहां पि पर जा रहा हूं किनके घर जा रहा हूं वह बताता हूं पहले मैं मंदिर से घूम कि आता हूं सुरी भगवान के मंदिर से उसके बाद में आप सबी को बताता हूं चलते हैं अभी अब अभी आगे है सुर्य भागवान के मंदिर में यहाँ पर काफी अच्छा जगा है बहुत ही सुन्दर जगा है तो भी दर्सन करते हैं जै हो सुर्य देवता काफी अच्छा जगा है अंदर में ब्लॉग निए सुट कर सकते हैं अनिके अंदर में वीडियो निए सुट कर सकते हैं तो कोई बात नहीं बोले माफ़र कर दीजिए हमको पता नहीं था आँ कहीं पे लिखा भी नहीं है तो कोई बात नहीं कहा से आयो हम बोले बिहार से तो अभी मैं सूर्य मंदीर में ही हूँ और अभी यह सारे 5 हो रहा है आप देख सकते हैं सूर्य मंदीर का जो बगीचा है उसी बगीचा में हूँ बहुत ही बेहतरीन जगह है यह और अभी मैं जा रहा हूँ एक गौँ है जो है मोदिवाडा और वह गौँ परबंदर से 26 किल किलो मीटर है और यह सूर्य मंदीर है यहां से 7-8 किलो मीटर में मोदिवाडा में एक भाइजी के घर पर जा रहा हूँ जो अभी इसराइल में है वो मेरा ब्लॉग सब देखते हैं तो वो बोले हुए हैं जो आप दौर का जा रहे हैं तो मेरे घर से होते हुए जाईएगा मैं एनेच से भी सिधा निकल सकता था लेकिन भाइजी वोले हैं जो आप मेरे घर से होते हैं जाईए तो उनसे बात होती है कॉल वगेरा वाक्सप वगेरा पर बहुत ही अच्छा लगा है उनसे बात करके तो अभी मैं उनके घर पर जा रहा हूँ और उनको मेसेज कर दिया जो कहा कहा मेरा ब्लॉग देखा जा रहा है कहा कहा से भाइजी सब मेरा ब्लॉग देखते हैं तो बहुत ही खुछी मिलती है слов कल मेरा 10 के के रेंज में ऐसा ही हुए मतलब मैं स्यूर नहीं हूँ वहां पे होगा तो बता देंगा आप सभी को पहुंच के चेक करेंगे कैसा है नहीं है कितना दूरे नहीं है लगवाग में 80 किलोमेटर होगा बहुत ही तुसी मिल दा है जो मने क्या बता है जगा काफी बढ़ियां है हरी हरा होगा है मस्ट लग Sagna Gondon. कि पीछ से रास्ता गया हुआ है ये कि यहां अच्छा लग रहे देखने में कि वहीं है अच्छा लग रह देखने में ये किजि़ ना मस्ट लग शाल आगे, कफेद पूरा प्लम येक साइज में यह रोड है, रोड के साइड में फूल का गाज सभाय दीगे, तो इतना प्यारा लग रहे है देखने में, वही बहुत ही प्यारा लग रहे है, मज़ा गया, उंकल हाई करके गए है, बहुत ही खुमसूरत लग रहे है, वही बनखूस हो गया है इदर आके, सही में, अभी गौमे में परवेस कर गया हूँ, अभी मैसिज किया हूँ उनको तो वह बोले है, अधा किलो मीटर और, तरकी मैं अभी लोकेशन भेज दिया थे उनको, वह बोले अभी अधा किलो मीटर और सीधे जाने के लिए, तो भी चलता हूँ, ठीक है, फोन चार्ज नहीं है, अ प्रतिमा बनाया गया है तो अब 6.18 और मैं भी आ गया हूँ भाईजी के घर पे और यह जो जो जोला है जोला पे बैठा हूँ पानी पिया हूँ अभी चाह लेकर आ रहे अपना सार्थी वहाँ पे है और वीडियो कॉल पे आया हूँ में रोड से ना वीडियो कॉल पे भैया ताबी चाई पीते हैं घर मिलते हैं आप सबीसे इसको क्या बोलती है इसका लोक रइवाई पपिता ही है इज बहुत पसंद है धगा ना पऩश का प mend बहुत ही मीठा होता है तोई भछा के अगन महीं है आइज बिलाता हुआ झाए यके बेटे से आई एक विराज आभी वहां सब क्रिकेट ख़ल के आया है हलो कर यह थूदमार्य थे तो आपर यह तो आपय चलियोग के ना भी जस्ट किर्केट ख़लकर आएदेगह न सैकले यहाँ पे बैट भी बत चलते यह अव्कुत एपकर चलते चलिये अचलिय उपर चलते चलिये आशहहंद है कोई बात निए कोई है सब धूपर चरकी घूमते हैं और बाहर का नजारह दिखाताएं आपको कि और यह आम का पेर जो की बहुत मोजर दिया हुआ है देख रहे हैं इसको हम लोग टुक्ला बोलते हैं हम लोग इसको जो दिया वह ना मोजर इधर भी मोजरी बोलते हैं मोर अच्छा अच्छा हाँ समझ गया और इस थोरा-सरा बड़ा होगा तो हम लोग टुकला बोलते हैं तो यह उपर का कुछ घर और चलते हैं यहां से विशू देखिए बुरा खेत के वीच में घर है एक उहां पर ग़र है और एक यहां पर जोकी बहुत ही सुन्दर लग रहा है यहां से अभी उपर चलते हैं यह लक्री वाली सीडी है अइट है अज़ा बहुत ही सुन्दर लग रहा है एक इसी जगा मुझे बहुत पसंद है काफी बढ़िया है देख रहे ना इसमें दान थान ने गेहू गेहू था यह चना था अच्छा चना था इसमें जो कि पूरा वह चुका है उखार फखार के वही साहा कितना मस लग रहा है ना भाई साहा कितना सुंदर लग रहा है दिगे तो चिरिया एक लंग गया है भी जिसमें बहुत सारी है और यह दूसरा लेंग जा रही है कौन सी चिरिया ही है अब नहीं पड़ा कि यहां पर कुण बोला जाता है एक लाइन कि यह बहुत सारा यह पर तेड़ सो दो सो गास पास होगा इसमें भी इसमें भी आप बहुत सुन्दर लगड़ा है बाई यही फाइदा और इधर भी जारी है यह सम्व अपने घर में जा रहा है भी खाना भना बहुत अच्छा लगड़ा है मुझे ऐसी जगह और आपको दिल से दने बाद भाई जी यहां पर बुलाने के लिए अच्छा लगा आपका घर और यहां पर यहां पर दाल का यह हो रहा है ना चना का धनिया का वहां पर ट्रैक्टर है वहां से दोनी हो रहा है दनिया का जि दिखे दिख रहा है ना अभी ट्रायक्टर लगा हुए वहां पर बहुत ही अच्छा लग रहा है अभी रात के 9 बजने वाला है और मैं खाना खाना के लिए बैठ गया हूँ पूरा यहां का ओमेट खाना यानि की ट्रेडिसनल जोंग रेजिम होता है वह बहुत ही अच्छा यहां पर बहेजी के घर में तो खाते हैं बहुत ही अच्छा लग रहा है हां बहुत ही अच्छा लग रहा है और बहुत ही अच्छा लग रहा है और बहुत ही अच्छा लगा अगर आप ब्लोग देख रहे ता आपको दिल से दने बाद अपने घर पर आमानित करने के लिए अच्छा लगा वहां पर चाची है मापी भी है यहां पर तो खाते हैं फिर मिलते हैं आप सबीसे बहुत ही अच्छा लगा देखें नो पूरा यहां का लोकल जो है ट्रेडिशनल खाना